इस बीच बड़ी खबर अफगानिस्तान से मिल रही है जहां भीशन थंड की चपेट में आने से कई लोगों की मौत हो गई वहां पारा काई शहरों में माइनस 28 डिगरी तक पहुँच गया है जिसकी वज़र से लोग तेजी से थंड की चपेट में आ रहे हैं जरानकाली के मताबिक अब तक वहां हार कपा देने वाली थंड की वज़र से 166 लोगों की मौत हो चुकी है क्यूकि बिजली और दूसरी सुवधाएं वहां के लोगों को नहीं मिल पा रही है अफगानिस्तान के कोछ इलाकों में तो पारा माइनस 28 डिगरी से भी नीचे पहुच गया है जो जनवरी में 0-5 डिगरी से बीच रहता था लेकिन अब जब कडाके की थंड से निपटने का इंतजाम नहीं है तो लोग उसकी चपेट में हैं सर्द मौसम और गिरते पारे की वजर से वहां मौत के आखने लगातार बढ़ रहे हैं ज्यानकारी के मताबिक पिछले हफते वहां लगभग 84 लोगों की थंड की चपेट में आने से मौत हुई थी और वहां के लोगों का आरोप है कि तालिबान सरकार से उन्हें मदद नहीं मिल रही है यानि वहां लोगों को कडाके की थंड में उनके हाल पर ही छोड़ दिया गया है जिसकी कीमत वो अपनी जान गवा कर चुका रहे हैं तालिबान सरकार बनने के बाद से ही अफगानिस्तान के लोग अलग-अलग तरह की दिक्कतों का सामना कर रहे है इस समय अफगानिस्तान भी उन देशों में शामिल है जो भयानक आर्थिक संकट से जूज रहा है अफगानिस्तान में लोगों को दो वक्त की रोटी के लिए भी काफी मेहनत करनी पड़ रही है लेकिन रोटी का इंतजाम करना तो ठीक है पर अब जब सर्दी ने कहढ़ाना शुरू कर दिया है तो उनके पास इतने पैसे नहीं है कि वो लकडी और कोईला खरीद का ठंड से बच सके लेकिन भेशन ठंड की मार केवल वहां के लोग ही नहीं जहल रहे बल्की पालतू जानवरों का भी वहां पर हाल बहत बुरा है अब तक वहां हजारों मवेश्यों की मौत हो चुकी है यानि अफगानिस्तान बुरी तरह से शीत लहर के कहर से जूज रहा है असल में तालिबान के सरकार बनने के बाद से वहां लोगों की मुश्किले बढ़ती जा रही है कई देशों के अफगानिस्तान पर प्रतिबंध लगाने की कीमत वहां के लोगों को चुकानी पड़ रही है तालिबान की आने के बाद लाखों लोग भुखमरी की कगार पर है सयुक्त राष्ट्र की तरफ से चलाए जा रहे है इस सहायता अभियान पर भी तालिबान अडगा लगाता आया है यही वज़ा है कि लोगों तक बाहर से भी वो मदद नहीं मिल पा रही है जो उन्हें भुखमरी और भीशन ठंड से बचा पाए एक भड़ी खबर मिल रही है चीन और अमेरिका के बीच दो साल बाद भयंकर युद्ध हो सकता है यह भावेशे मानी यूएस एर फोर्स के चॉप जनरल माइक विनहन ने की है इस संबध में जनरल ने अपने अधिकारियों को एक मेमो भेज रहा है और युद्ध के लिए तयार रहने को कहा है इस मेमो में अमेरिकी वाई उसेना के एर मॉबिलिटी कमान के प्रमुख जनरल माइक विनहन ने कहा कि मैं उमीद करता हूँ कि जो सोच रहा हूँ वो गलत साबित हो लेकिन मेरा मन कह रहा है कि अमेरिका और चीन में दोजार पच्चीस में ग्युद्ध हो सकता है इधर उत्तर प्रदेश के सीतापूर में एक बाजार में उस वक्त हड़कम पच गया जब बाजार में खड़ी एक मोटरसाइकल में अच्वाना कागलग कर और देखते ही देखते बीच बाजार खड़ी मोटरसाइकल धूद्धू कर जलने लगी आग की उंची उंची लप्टो को देखकर बाजार में अफरा तफरी मच गई जिसके बाद वहां मौजूद लोगों ने जलती हुई मोटर साइकल पर बालू डाल कर आग पर खाबू पाया लेकिन जब तक आग बुझी तब तक मोटर साइकल जल कर राख हो चुकी थी दावा है कि बाजार में एक आदमी सामाल लेने गया था जिसने मोटर साइकल को खड़ा किया था और अचानक उसमें आग लग गई हाला कि आग किन कारणों से लगी थी इसके बारे में कोई जानकारी नहीं मिली मैंने नहीं देखा इस तरह का चीट इस तरह का क्रिमिनल माइंड पूरे जेल स्टाप को प्राइब कर देगा मैं सोच में नहीं सकता था गॉर्मेंट फंक्श्टरी को इंपरस्टेट करता था आवाजे बरनुता था टार्गेट भी बहुत पावरफुल नन्वान लोगों को करता है यह एक ही चीज से रुख सकता है अगर आप इसकी जीव करें न्यूज चैनलों के इतिहास में पहली बार न्यूज 18 इंडिया की वेब सीरीज एफ आई आर नंबर 208 स्ट्रीमिंग 3 फेबरी 9 पीम